आप डेविल के पीछे और डेविल आपके पीछे, too much fun ये तो तेह है, जब ये डायलॉग जहन में आता है तो साल 2014 में आए फिल्म किक की याद दिल आता है जो कि एक रोमांस आक्शन से भरपूर मूवी थी, जिसे दर्शेकों द्वारा बेहत पसंद किया गया था फिल्म में सलमांच खान ओर जैक्रिन फंडांडस की जोड़ी को बहुत पसंद किया गया था सलमां बॉलिवोर इंडस्ट्री के कैसे अभीनेता हैं जो की हर तरह के किरदारों को बगखू भी निभाते है और उन्होंने इस फिल्म में भी अपने किरदार को बगभू भी निभाया था यही वज़ा है कि उनके फैंस उनकी अपकमिंग मूवी का बेस सब्री से इंतिसार करते हैं और वे जानना चाते हैं कि उनकी अपकमिंग मूवी कौन सी होगे फिल्म में उनका खिरदार किस तरह का होने वाला है और फिल्म की कहानी किस तरह की होगी तो आज की इस वीडियो में हम आपको सल्मान खान की अपकमिंग मूवी के बारे में बताने वाले हैं अगर आप भी इन सबी बातों को जानना चाते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें और इस दमदार अभिनेता के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें जैसा कि आप जानते हैं बालीवुड के दमदार अभिनेता सल्मान खान जिन्होंने अपने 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 दमदार अभिनेता सल्मान रंदीप हुड़ा और नवाज उदिन सिद्गी नजर आएं थे। कि इस फिल्म को दोबारा बनाया जाना है जिसे एक बार फिर साजित नाडियाद वाला दोबारा ही प्रड्यूस और डिरेक्ट किया जाएगा जो की अपने आप में बेहधी खास होने वाली है। जैसे ही फिल्म की शूटिंग खत्म की जाती है वैसे ही अपनी अपकमी मूवी के के शेडियूल पर काम करना स्टार्ट कर देंगे। इस बार फिल्म में विलन के लिए एक नए चेहरे की तलाश जारी है देखना ये दिलचास्प रहेगा कि वे नया चेहरा कौन सा होने वाला है। जैसे ही फिल्म की स्क्रिप्ट और स्टार कास्ट कन्फर्म के जाते हैं वैसे ही फिल्म का ओफिशिल एनाउंस्मेंट कर दिया जाएगा। वेल अब देखना ये रहेगा कि ये फिल्म पहले की तरह बॉक्स ओफिस पर अच्छा रिस्पॉंस कर पाती है या नहीं। तो दोस्तों आपको सल्मान खान की फिल्म के के सीक्वल का कितना बेसब्री से इंतजार रहेगा आप अपनी राए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलिवोड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और खबरों को जानने के लिए आप हमारे चै